ध्यान दीजिए बोर्ड पे, आप इसको नोटिंग कर लेना। बाकी मैंने ये आपको व्हाट्सअप और टेलीग्राम पे भी सेंड कर दिया है, तो बाद में भी नोटिंग हो जाएगा। पहले हम आज ये मेन मेन टॉपिक खत्म करेंगे। तो सबसे पहले आज जो हम टॉपिक देखेंगे वो एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें से आपका 3 नंबर, 2 नंबर, 4 नंबर जैसे भी एग्जामिनर को सूटेबल होगा वो क्वेश्चन बना सकता है और स्टेट क्वेश्चन आ सकता है इसमें से। कॉन्सेप्ट कहता है wholesale trade and services, मतलब whole sale trade क्या होता है और वो किस किस को servise प्रोवाइड करता है, किस किस तरीके का, ये क्वेश्चन बनता है। दोबारा रिपीट कर रहा हूं, होलसेल क्या होता है पहले हम ये समझेंगे और वो किस किस के लिए servise प्रोवाइड करता है, मतलब उससे किस किस को फायदा पहुंचता है। सिंपल सी बात करें तो फायदा पहुंचने के लिए 3 कैटेगरी कर दिया। एक तो मैन्युफैक्चरर को कोई ना कोई फायदा मिलता है उससे, रिटेलर को और सोसाइटी को, ठीक है। होलसेलर क्या होता है, सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं बोलूं होलसेलर, तो ये जो बाय करता है ना हमारा होलसेलर, वो लार्ज क्वांटिटी करता है, लार्ज क्वांटिटी, और जो सेल करेगा गुड्स को वो लार्ज क्वांटिटी में नहीं सेल करेगा, सेल करेगा किसमें, स्मॉल क्वांटिटी में, ठीक है ना। तो इसका होलसेलर कौन होता है, जो खरीदता है बहुत भारी मात्रा में, लार्ज क्वांटिटी में, और बेचता कैसे, स्मॉल में। मैंने जैसे चैन बताया था आपको, सबसे पहले कौन होता है, अगर मैं आपको चैन बताऊं तो इस तरीके से होता है। सबसे पहले होता है मैन्युफैक्चरर, मैन्युफैक्चरर से जैसे ही माल बनता है तो एक मीडिएटर आता है और जो इसकी मदद करता है वो कौन होता है हमारा होलसेलर, जिसको मैं W से डिनोट कर रहा हूं। होलसेलर सामान फिर बेचता है रिटेलर को, जिसको मैं R से डिनोट कर रहा हूं यहां, और फाइनली रिटेलर से आता है कस्टमर पे। ये चेन रहता है, ठीक है। तो हम पढ़ रहे हैं इसके बारे में, क्या इसकी क्या क्या भूमिका है, इसके क्या क्या इंपॉर्टेंस है, क्या क्या फीचर है हमारे इस चेन को पूरे किसी माल को तैयार करके बेचने में। ट्रेड का मतलब बेसिकली बेचना होता है। तो होलसेलर कौन होगा, जो कि बाय करेगा लार्ज क्वांटिटी में और बेचेगा स्मॉल क्वांटिटी में, उसको क्या बोलेंगे हम, होलसेलर। उसके फीचर क्या क्या होते हैं होलसेलर के, ऐसा क्या एक्टिविटी करे, तो मेन एक्टिविटी तो बाय लार्ज और स्मॉल। फीचर क्या होता है, जो होलसेलर होता है हमारा, वो बेसिकली एक स्पेशल स्पेसिफिक गुड्स में डील करता है। आपने सुना होगा जैसे वो रजिस्टर का होलसेलर है, वो बुक्स का होलसेलर है, वो और किसी जैसे कपड़े का होलसेलर है, वो गोल्ड का होलसेलर है। तो वो इससे क्या पता चलता है उसका फीचर, एक क्या वो स्पेसिफिक गुड्स करता है, कोई पर्टिकुलर, जैसे अगर कपड़े का होलसेलर है तो क्या वहां रजिस्टर पेन मिलेगा मुझे? तो एक स्पेसिफिक गुड्स में वो डील करता है। और कपड़े में भी कैटेगरीज है, कोई सिर्फ जीन्स का ही होलसेलर है, कोई सिर्फ शर्ट का ही होलसेलर है, इस तरीके से होता है हमारा, ठीक है ना। तो इस तरीके के होलसेलर मार्केट दिल्ली के अंदर तो बहुत सारे हैं। जैसे आप कपड़े की बात करो तो गांधीनगर चले जाओ, टैंक रोड चले जाओ, वहां पर्टिकुलर स्पेसिफिक मिल जाएंगे। अगर आप बुक्स की बात करो, पेपर की बात करो तो चावड़ी बाजार में मिल जाता है आपको। इलेक्ट्रॉनिक आइटम में बात करो तो आप भागीरथी पैलेस लाजपत राय मार्केट मिल जाता है चांदनी चौक के पास। गोल्ड की बात करो तो चांदनी चौक में मिल जाता है। तो बहुत सारे इनफैक्ट एरिया के हिसाब से भी डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है। तो होलसेलर क्या होता है, सबसे पहले फीचर की बात करें, फीचर मतलब विशेषताएं, फीचर्स बोल दो या कुछ पॉइंट्स इसमें से एडवांटेज में भी आ सकता है और ऑब्जेक्टिव भी हो सकता है इसका। सबसे पहले फीचर है लार्ज क्वांटिटी। पहले फीचर में कोई डाउट? होलसेलर कौन सा होता है बताओ? जो लार्ज क्वांटिटी खरीदता है और बेचता है छोटा छोटा है। मान लो वो एक बहुत सारा कंटेनर खरीद के लाया और धीरे धीरे बेच रहे हैं। सम स्पेशल गुड्स, होलसेलर जो होगा किसी एक स्पेशल गुड्स के लिए होगा। स्पेशल गुड्स में ऐसे मत समझना कि जो मार्कर बेच रहा है मार्कर वाले होलसेलर, कोई भी सामान बेचेगा लेकिन थोक विक्रेता होगा, बहुत ह्यूज क्वांटिटी में उसे खरीदता है। और कहां से खरीदता है ये पता है, मैन्युफैक्चरर या प्रोड्यूसर से। इसको मैन्युफैक्चरर भी बोलेंगे और प्रोड्यूसर भी बोलेंगे। सेल गुड्स थ्रू रिटेलर, और ये किसको सामान बेचेगा? रिटेलर। आपको नहीं बेचेगा। अगर आप इसके पास सामान लेने आओगे तो कुछ तो आज के टाइम पे दे भी देते हैं, नहीं तो अदरवाइज जो जेन्युइन होलसेलर है वो बोलेंगे भाई मना कर देंगे, बोलेंगे हम रिटेल में नहीं बेचते, कम से कम 10 पीस तो लेना ही पड़ेगा। उन्होंने एक बेंच मार्क रखा हुआ है कि हम कम से कम 10 पीस देंगे या 20 पीस देंगे या 50 पीस देंगे, डिपेंड ऑन the किस चीज का प्रोडक्ट का डील कर रहा है वो। तो लार्ज क्वांटिटी, सम स्पेसिफिक, कोई स्पेशल गुड्स होगा और sell to retailer, more capital required. अब होलसेलर होगा तो सामान इकट्ठा खरीद के लाएगा ना वो बल्क में, तो उसको पूंजी कितनी चाहिए? ज्यादा, तो मोर कैपिटल रिक्वायर्ड, एक ये भी हो गया हमारा, ठीक है। इसके बाद only sample of goods in shop, दुकान के अंदर सारा सामान नहीं रखते वो, उनका दुकान के साथ में गोडाउन होता है। जैसे आप दुकान पे गए, ठीक है, आपने बोला भैया ये सामान दे दो, वो दिखाएंगे ये वाला प्रोडक्ट, ये वाला प्रोडक्ट, ये सामान दे दो। इसके सामान दे के फोन करेंगे तुरंत, हाँ भाई ये सामान भिजवा दे दुकान पे। वो क्या कर रहे हैं, उनका कहीं ना कहीं गोडाउन है और गोडाउन से सामान ला रहे हैं। दुकान में पॉसिबल नहीं है कि सारा सामान वो भर के रखे, हो सकता है कि साथ में गोडाउन हो, हो सकता है आपने ऊपर ही गोडाउन बना रखा हो, कहीं आसपास रखते हैं। तो वो only sample of goods in shop, दुकान पे क्या रखते हैं, सिर्फ सैंपल, नए ये सामान आया हुआ है।
He store his goods in godown, और अपने सामान को कहाँ रखते हैं, ये स्टोर का मतलब रखना गोडाउन में, ठीक है। इसके बाद इनका परसेंटेज बहुत लिटिल होता है, बहुत कम रखते हैं ये। इनको फर्क पता है क्यों नहीं पड़ता, क्योंकि क्वांटिटी ज्यादा बेचते हैं ये, तो बात वहीं आ जाता है। 10 पैसे 20 पैसे भी रखते हैं और लाखों की क्वांटिटी में बेचेंगे तो मुनाफा तो बढ़ ही जाएगा इसका, ठीक है। तो ये बेचते हैं बहुत ह्यूज क्वांटिटी है, लेकिन प्रॉफिट क्या रखते हैं, बहुत कम, ठीक है। इसके बाद purchase on cash sale on credit, ये क्या करते हैं, यहां से परचेज करते हैं कैसे, नगद में। रिटेलर आते हैं बहुत सारे, तो इसको तो इसने बेच दिया, इसको कस्टमर बनाने पड़ते हैं, बहुत सारे रिटेलर बनाने पड़ते हैं। तो रिटेलर आते हैं तो कोई कैसा आ गया, जैसे आपकी मान लो कोई किसी के आपके भी घर में हो सकता है कोई दुकान हो, गली वगैरह में आपने दुकान खोला हो, तो सामान लेके आते होगे, तो आप उधारी भी ले आते होगे, और आप जब भी सामान लाते होगे कहाँ से लाते होगे, होलसेलर से लाते होगे। तो आप उधार सामान भी ले आते हो तो उधार की फैसिलिटी, लेकिन होलसेलर को ये फैसिलिटी शायद ही मिलता है। वो जहां से माल खरीदता बोलता भाई नगद दो तो सामान मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा, क्योंकि होलसेलर कम होते हैं, रिटेलर ज्यादा होते हैं। तो होलसेलर अगर कम है तो फिर होलसेलर को क्या करते हैं कि कोई जल्दी होलसेलर बनना नहीं चाहता, तो मैन्युफैक्चरर का स्ट्रेटेजी होता है कि हम आपको उधार तो देंगे नहीं, नहीं तो इनका बहुत स्ट्रिक्ट रूल होता है, एक हाथ लो एक हाथ दो बस। लेकिन इसको सामान बेचना है छोटे छोटे व्यापारी को, रिटेलर को, तो इसकी मजबूरी है कि कई बार उधार में देना पड़ जाता है। तो देखो होलसेलर का अगर मैं बताऊं तो होलसेलर होता है जो लार्ज क्वांटिटी खरीदता है और सेल करता है स्मॉल क्वांटिटी। और होलसेलर के फीचर्स की बात करूं तो लार्ज क्वांटिटी बाय करेगा, स्पेशल गुड्स करेगा, प्रॉफिट क्या होगा, बहुत कम होगा, नॉमिनल होगा ये। और क्या कैपिटल का रिक्वायरमेंट क्या है, बहुत ज्यादा है, और ये दुकान पे सिर्फ सैंपल रखेगा और अपना सामान गोडाउन में स्टोर करेगा। समझ में आया फीचर? तो कोई बड़ी बात फीचर नहीं है। फीचर एक बार और देखते हैं। ये लार्ज क्वांटिटी बाय करता है हमेशा, लार्ज क्वांटिटी, आपको इसमें थोड़ा एक्सप्लेनेशन भी देना पड़ेगा, ठीक है ना। लार्ज क्वांटिटी, और ये स्पेशल गुड्स में डील करेगा और सेल करेगा, हमारा रिटेल को सेल करेगा, रिटेलर को सेल करेगा। इसके बाद मोर कैपिटल, समझ में आ रहा है, मोर कैपिटल मतलब बहुत पैसा चाहिए। ओनली सैंपल ऑफ गुड्स दुकान में रखेगा और सारा माल कहाँ रखेगा, स्टोर में। प्रॉफिट कमाएगा बहुत कम। और लास्ट क्या लिखा, परचेज कैश में और सेल क्रेडिट में। समझ में आया? ये तो बात करी हमने होलसेलर। अब होलसेलर किस तरीके से इसकी मदद करता है मैन्युफैक्चरर की, होलसेलर किस तरीके से इसकी मदद करता है, और होलसेलर किस तरीके से एक सोसाइटी है जहां पे ये दुकान है उसकी कैसे मदद कर रहा है, उसके हेल्प किस प्रकार से करता है, वो देखेंगे। तो होलसेलर की अगर मैं सर्विसेज की बात करूं तो सर्विसेज प्रोड्यूसर या मैन्युफैक्चरर को देगा।
रिटेलर को भी देगा, सोसाइटी को देगा। कॉमन पॉइंट एडवर्टीजमेंट, मैन्युफैक्चरर की मदद करेगा एडवर्टीजमेंट में, रिटेलर की भी मदद करेगा एडवर्टीजमेंट में, और सोसाइटी की भी मदद करेगा एडवर्टीजमेंट में। देखो तीनों का एग्जाम्पल कैसे। अब मैन्युफैक्चरर ने तो बहुत सारे पैम्पलेट्स बना लिए, अब वो रिटेलर को तो बांट नहीं सकता, वो सारा पैम्पलेट्स होलसेलर की दुकान पे रखवा देगा। बोर्ड हो गया, पैम्पलेट्स हो गया, या कोई स्कीम निकाला उन्होंने, सारा कहाँ होगा? होलसेलर की दुकान पे। अब रिटेलर आएगा, होलसेलर क्या करेगा, रिटेलर को बोलेगा ले भाई ये एडवर्टीजमेंट आया अपने दुकान पे चिपका लेना, ये कूपन आया अपने दुकान पे कस्टमर को बांट देना। तो होलसेलर इसको दे रहा है, तो एडवर्टीजमेंट इसका भी कर दिया इसने, और इससे एडवर्टीजमेंट को कहाँ पहुंचा दिया? रिटेलर। सोसाइटी है, जहां सोसाइटी में घूम रहा था, हर सोसाइटी में क्या होता है, मान लो सोसाइटी हो गया, घर हो गया, मकान हो गया, गेट वेट लगा होता है, गेट पे नेम प्लेट नहीं है, तो सोसाइटी से मिलके बोलता है कि एक काम करता हूँ आपके यहाँ पे लिखवा देता हूँ, जैसे पीतमपुरा है तो पूरा पीतमपुरा लिखवा देते हैं, बोर्ड बनवा देते हैं, बताओ आप, सोसाइटी वाला ना बनवा दो जी, ये तो बढ़िया रहेगा। उसने अपना जो भी प्रोडक्ट था मैन्युफैक्चरर से बात किया कि यहाँ पे बोर्ड चाहिए, मैन्युफैक्चरर ने वो बोर्ड बनवा दिया और उसने बोर्ड लगवा दिया। क्या सोसाइटी की मदद कर दी उसने। लेकिन वो जो बोर्ड बनवाएगा, जैसे कि पीतमपुरा है तो पीतमपुरा नहीं होगा, पीतमपुरा तो होगा, साथ में अगर ये कोई गारमेंट्स का है तो गारमेंट्स की कंपनी का नाम लोगो होगा। आपने बहुत जगह देखा भी होगा ऐसा।